आज ही शपथ ग्रहण हो जाएगा, ऐसी जानकारी मिल रही है। जैसे कि देवेंद्र बता रहे थे कि पहले से सब कुछ तय कर लिया गया था। जेजेपी के साथ गठबंधन टूटना कोई नाटकीय अंदाज में नहीं हो रहा है। जेजेपी के साथ गठबंधन टूटना लगभग तय माना जा रहा था, क्योंकि संगठन की तरफ से कहा जा रहा था कि लोकसभा चुनाव हमें अकेले लड़ना है। लेकिन देवेंद्र, इन सबके बीच में एक बात आपसे समझना चाहेंगे कि खट्टर अगर मुख्यमंत्री नहीं बनते हैं और उनकी जगह नायब सैनी को अगर मौका दिया जाता है तो इसके पीछे के फैक्टर्स क्या हैं? सब कुछ ठीक चल रहा है, बीजेपी कॉन्फिडेंट है, तो मुख्यमंत्री का चेहरा बीजेपी क्यों बदलेगी?
और एक तो बड़ी चीज़ ये थी कि आपको गैर जाट पे ही मुख्यमंत्री पे फिर से जाना है, ये समझ पार्टी के अंदर तो स्वाभाविक तौर पे रहती है। दूसरी चीज़ कि इस तरह के चेहरे को आप आगे करना चाहेंगे जो कि सहज रूप में सबके लिए स्वीकार्य हो। जिस तरह की छवि मनोहर लाल खट्टर की है वैसी ही छवि नायब सैनी रखते भी हैं, तो ये सारी चीज़ उनके प्लस में है। जो चीज़ माइनस में है वो ये कि वो अभी विधायक नहीं है, और आप समझ सकती हैं कि फिर उस परिस्थिति में क्या बिना विधायक के व्यक्ति को, जो अभी सांसद है, कुरुक्षेत्र से वो सांसद हैं, उनको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, वो एक माइनस पॉइंट ज़रूर है। और इस लिहाज से हम लोग सिर्फ चर्चा कर रहे हैं कि क्या-क्या हो सकता है। अगर मनोहर लाल खट्टर को लोकसभा चुनाव लड़ाया जा सकता है तो जो प्रमुख नाम था उसमें से सबसे पहले हमें पार्टी के सोर्सेज के द्वारा बताया गया कि बड़ा चेहरा, पिछड़े वर्ग का चेहरा है और अलग-अलग लेवल पे काम किए हैं। खांटी बीजेपी परिवार के व्यक्ति हैं वो, और ऐसा नहीं है कि किसी दूसरे दल से आए हुए हों। ज़िला के स्तर पे, युवा मोर्चा में, जिला संगठन में, किसान मोर्चा में, हर एक लेवल पे उन्होंने काम किया है, अलग-अलग भूमिकाओं का निर्वाह किया। तो बीजेपी संगठन की जो रीति नीति है उससे वो भली भांति वाकिफ़ हैं। और वहाँ पर 2019 का टिकट भी जब उनको दिया गया था, लोकसभा चुनाव का टिकट, तब उन सिटिंग सांसद भी सैनिक कम्युनिटी से ही आते हैं, उनका टिकट काट के इनको दिया गया था। तब भी ये माना गया था कि पार्टी इनके कद को और बड़ा करना चाह रही है। उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष भी उनको बनाया गया। बतौर प्रदेश अध्यक्ष अब तक जो पार्टी के शीर्ष नेताओं का फीडबैक मिलता है उनके बारे में वो बेहतर ही मिलता है। तो ये सारी चीज़ें उनके प्लस पॉइंट में है, जिसके चलते संभव है कि अगर मनोहर लाल खट्टर को हटाया जाता है तो उनके नाम पर बहुत प्रमुखता से विचार किया जाएगा।
बिल्कुल, नायब सिंह सैनी की क्या खूबी है जिससे वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं?
प्राची?
देवेंद्र, ये तो आपने बता दिया, लेकिन इनका राजनीतिक करियर कैसा रहा है, क्या क्या जिम्मेदारियां इन्होंने संभाली, एक बार फिर से अपने दर्शकों को बता देते हैं। देखिए, नायब सिंह सैनी हरियाणा बीजेपी के अध्यक्ष हैं, कुरुक्षेत्र से मौजूदा सांसद हैं, ओबीसी समुदाय से आते हैं और manohar lal khattar के बेहद करीबी माने जाते हैं। 2014 में नारायणगढ़ से विधायक बने थे और 2016 में खट्टर सरकार में राज्य मंत्री भी बने थे। लेकिन फिलहाल मौजूदा वक्त की अगर बात करें तो कुरुक्षेत्र से सांसद हैं नायब सिंह सैनी और इन्हीं का नाम बड़ी तेजी के साथ लिया जा रहा है। ये तमाम समीकरण उनके फेवर में जाते हुए नजर आ रहे हैं। ओबीसी चेहरा है नायब सिंह सैनी और माना यह जा रहा है कि इस बार भी गैर जाट ही कोई चेहरा होगा जिसे मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है हरियाणा में। देखिए, अभी तो सब सुगबुगाहट है और सुगबुगाहट के चलते नायब सिंह सैनी का नाम ही सबसे ज्यादा सतह पर तैरकर आ रहा है ऊपर और ऐसा माना जा रहा है कि हरियाणा के नए सीएम नायब सिंह सैनी होंगे। हालांकि अगर आप विधायकों की बात सुनेंगे, आप पूर्व कैबिनेट मंत्रियों की बात सुनेंगे तो वो अपनी अपनी राय जरूर रख रहे हैं, वो अपनी अपनी राय जरूर बता रहे हैं और सब एक मत से manohar lal khattar का नाम लेते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि पार्टी ने सब कुछ तय कर लिया है, जो पर्यवेक्षक हैं वो हरियाणा पहुंच रहे हैं और बैठक चल रही है और इस बैठक के बाद नया नाम होगा या पुराने चेहरे पर ही विश्वास जताया जाएगा, ये सब कुछ थोड़ी देर में साफ हो जाएगा।